नमस्कार, मैं आपकी वास्तु गुरु मान्या आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ इंडिया न्यूज family guru पर। आज मैं आपको महाशिवरात्रि के बारे में कुछ बताना चाहूंगी। देखिए, महाशिवरात्रि का जो त्योहार है यह हिंदू धर्म में शिवजी जी की उपासना का सबसे बड़ा पर्व माना जाता है। मान्य, मान्यता यह भी है कि इस दिन सच्चे मन से भक्त शिवजी जी की अगर पूजा करते हैं तो उनसे शिवजी जी को खुश हो जाते हैं और उनको खुश होकर उनकी हर इच्छा को पूरी करते हैं। भगवान शिव बहुत भोले हैं। यदि कोई भक्त सच्ची श्रद्धा से उन्हें सिर्फ एक लोटा जल भी चढ़ाता है या अर्पित करता है तो वह खुश हो जाते हैं, इसलिए उन्हें भोलेनाथ भी कहा जाता है। आज मैं वास्तु गुरु मान्या आपको बताऊंगी कि शिवरात्रि के दिन क्या-क्या उपाय करने चाहिए। इनमें से अगर आप एक भी उपाय कर लेंगे तो भोले बाबा आपसे प्रसन्न हो जाएंगे। महाशिवरात्रि पर रात में किसी शिव मंदिर में दीपक जरूर जलाएं। शिव पुराण के अनुसार कुबेर देव ने अपने जन्म से पहले रात के समय शिवलिंग के पास रोशनी की थी, इसी वजह से वह धन के देवताओं के रूप में पैदा हुए। इसी प्रकार से अगर आप भी शिवलिंग के पास दिया जलाएंगे तो आपको भी धन की प्राप्ति होगी। हनुमान जी भगवान शिव के ही अवतार माने गए हैं। शिवरात्रि पर हनुमान चालीसा का पाठ करने से हनुमान जी और शिवरा-, शिव जी प्रसन्न हो जाते हैं। इनकी कृपा से भक्त भी सभी परेशानियों से दूर हो सकता है। किसी सुहागिन को सुहाग के सामान उपहार में जरूर दें। जो लोग यह उपाय करते हैं उनका शादीशुदा जीवन सारी प्रॉब्लम से दूर हो जाता है। सुहाग का सामान जैसे कि आप लाल साड़ी, लाल चूड़ियां, कुमकुम, यह सब आदि दे सकते हैं। ऐसे करने से आपके पति की आयु लंबी होती है और आपके रिश्तों में मधुरता भी बनती रहती है। महाशिवरात्रि पर किसी जरूरतमंद व्यक्ति को अनाज और धन का दान जरूर करें। शास्त्रों में बताया गया है कि गरीबों को दान करने से पुराने सभी पापों का नाश हो जाता है, पुण्य भी मिलता है। आप चाहे तो इस दिन किसी शिव मंदिर में जाकर भी दान कर सकते हैं। जो लोग शिवरात्रि पर किसी बेल के पेड़ के नीचे खड़े होकर खीर या फिर घी का दान करते हैं, उन्हें महालक्ष्मी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। ऐसे लोग जीवन भर सुख सुविधाओं से को प्राप्त करते रहते हैं और कामों में भी उनका, उनको हमेशा सफल होते हैं।
मैं कल फिर आऊंगी आपके सामने इसी तरीके के छोटे-छोटे उपायों के साथ, और मैं आशा करती हूं कि जो भी उपाय हम आपके साथ शेयर करते हैं आप उनको जरूर करते हैं। आप अपने उपायों को करने के बाद उसके रिजल्ट्स आप हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। मैं आशा करती हूं कि आप इन उपायों को करेंगे और अपनी जिंदगी को बहुत ही बेहतर बनाएंगे। मैं कल फिर मिलूंगी, तब तक के लिए आप हमारी वीडियो का इंतजार करें। नमस्कार।